कि दुबई से सभी इंडियंस को निकाला जा रहा है और कोरोना की वजह से अब तक 119 लोगों की डेथ हो चुकी है। और अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं इंडियन गवर्नमेंट का मेगा प्लान। हेलो दोस्तों, मैं हूं अनिल और स्वागत है आपका मेरे चैनल ScorpDxb पर। और आज की वीडियो में आपको बहुत सारी जानकारी देने वाला हूं, जैसे कि फ्लाइट्स के बारे में, Corona Update और दुबई में जॉब्स की सिचुएशन और जो स्पेशल फ्लाइट्स अरेंज की जा रही हैं इंडिया से उसके बारे में, और एक बहुत बड़ी फेक न्यूज़ इंडिया में चल रही है उसके बारे में। तो गाइज वीडियो को पूरा देखना और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और आप चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको आने वाले videos और आने वाली इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो दोस्तों, जैसा कि मैं कह रहा था कि एक फेक न्यूज़ चल रही है आजकल कि दुबई से सभी इंडियंस को निकाला जा रहा है। मुझे मेरे Instagram पर, टिकटॉक पर और बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं इंडिया से। वहाँ से लोग बोल रहे हैं कि इंडियंस को, स्पेशली हिंदूज को दुबई से निकाला जा रहा है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ऐसा कुछ नहीं है, ये एक बहुत बड़ी फेक न्यूज़ है। पर मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं कि दुबई गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी कोई भी न्यूज़ नहीं है और ये न्यूज़ बिल्कुल ही फेक है। और अगर आपको भी ऐसी कोई न्यूज़ मिली है, ऐसा कोई वीडियो मिला है, तो आप मेरा ये वीडियो उन लोगों को भेज सकते हैं और उनको दिखा सकते हैं कि ये न्यूज़ फेक है। और दुबई में रहने वाले किसी भी हिंदू को या किसी भी इंडियन को किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, इतना ज़रूर है कि कोरोना वायरस की वजह से कुछ इंडियंस की जॉब चली गई है, कुछ लोग विजिट वीज़ा पर आए हुए थे उनको जॉब नहीं मिली है, और कुछ लोग घूमने फिरने के लिए आए थे वापस नहीं जा पाए हैं, और कुछ लोग अपनी फैमिलीज़ को मिलना चाहते हैं जाकर। तो ऐसे लोग हैं कि जो यहाँ से जाना चाहते हैं, तो ऐसा नहीं है कि उनको ज़बरदस्ती भेजा जा रहा है। और मैं आपको कहना चाहूँगा कि किसी एक इंडियन ने धर्म के खिलाफ कुछ गलत कमेंट कर दिए थे, कुछ गलत पोस्ट शेयर कर दी थी, तो उसके खिलाफ कुछ एक्शन लिया गया था और उसी बात को इतना बढ़ा चढ़ा कर दिखाया जा रहा है कि जैसे कि सारे इंडियंस को निकाला जा रहा है दुबई से, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये जो न्यूज़ फैलाई जा रही है कि इंडियंस को दुबई से निकाला जा रहा है, दुबई की क्वीन ने या किसी ने ऐसा फरमान जारी किया है, तो ये सब गलत है। और अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि दुबई में लॉकडाउन अब फिनिश हो चुका है और सभी शॉपिंग मॉल और शॉप्स वगैरह ओपन हो चुकी हैं, लोग ऑफिस जा रहे हैं। और अब दुबई के बाद शारजाह ने भी मॉल्स को ओपन कर दिया है, रेस्टोरेंट्स और शॉपिंग सेंटर्स को भी ओपन कर दिया गया है। और मॉल्स की टाइमिंग दोपहर के बारह बजे से रात के नौ बजे तक है और आपको सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करना है और मास्क पहनना है। और दोस्तों, इससे पहले कि मैं इंडिया जाने के लिए जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है उसकी जानकारी दूं, मैं आपको आज का Corona Update बताना चाहता हूँ। दुबई में आज पाँच सौ इकसठ केसेस न्यू आए हैं और टोटल केसेस की संख्या हो चुकी है तेरह हज़ार पाँच सौ निन्यानवे, thirteen thousand five hundred ninety nine cases of corona. और कोरोना की वजह से अब तक एक सौ उन्नीस लोगों की डेथ हो चुकी है। Yes, hundred nineteen people died due to corona. और अभी तक टोटल दो हज़ार छह सौ चौंसठ लोग रिकवर कर चुके हैं। तो आप अभी भी देख सकते हैं, हालांकि गवर्नमेंट ने लॉकडाउन खत्म कर दिया है, पर फिर भी कोरोना के केसों की संख्या लगातार बढ़ रही है। डेली चार सौ से पाँच सौ केसेस न्यू आ रहे हैं। और इसी में हेल्प करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट ने भी अट्ठासी मेडिकल स्टाफ को दुबई भेजा है, जिसमें कि डॉक्टर और नर्सेज हैं। और ये लोग स्पेशल परमिशन से और स्पेशल फ्लाइट के थ्रू हाल ही में दुबई पहुंचे हैं। और जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि कोरोना की वजह से दुबई में जॉब्स का बुरा हाल है, तो अभी भी मुझे बहुत से लोगों के मैसेज आ रहे हैं जो कि दुबई में जॉब कर रहे हैं पर उनको अब टर्मिनेशन लेटर मिल गया है, किसी को लॉन्ग लीव पर भेजा जा रहा है। कल भी मुझे दो तीन लोगों का मैसेज आया जो कि दुबई में काफ़ी टाइम से जॉब कर रहे थे पर अब कोरोना की वजह से कंपनी ने उनको जाने के लिए बोल दिया है। तो दोस्तों मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आप भी विजिट वीज़ा पे आकर दुबई में जॉब सर्च के बारे में सोच रहे हैं या आप जॉब अप्लाई कर रहे हैं तो आपको सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक वेट करना चाहिए। और अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ इंडियन गवर्नमेंट का मेगा प्लान। तो जैसा कि गवर्नमेंट ने एक ऑनलाइन पोर्टल शुरू किया है इसका नाम CGI दुबई है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस प्रोग्राम में दुबई में रहने वाले इंडियन से Online Registration कराया जा रहा है और ये उन लोगों के लिए है जिनकी जॉब जा चुकी है या वो विजिट वीज़ा पर आए हुए थे या किसी प्रॉब्लम की वजह से उनको इमरजेंसी इंडिया जाना है। तो ऐसे उन सब लोगों को रजिस्ट्रेशन करने के लिए बोला जा रहा है ताकि गवर्नमेंट को पता लग सके कि कितने लोग हैं और किस किस लोकेशन पर हैं। ये रजिस्ट्रेशन एक सिंपल प्रोसेस है जो कि आप ऑनलाइन मोबाइल से भी कर सकते हो। जैसा कि मैंने बताया, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपको कोई और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हो, मेरा Instagram लिंक आपको यहाँ पर मिल रहा होगा। और बहुत से लोग पूछ रहे हैं कि सर इसका कोई हमें ईमेल कंफर्मेशन या कोई नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है रजिस्ट्रेशन का, तो आप ध्यान रखें कि इसका कोई भी आपको ईमेल कंफर्मेशन नहीं आएगा। अगर आपका प्रोसेस कंप्लीट हो गया तो आप समझो कि आपका रजिस्ट्रेशन हो गया। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी तक डेढ़ लाख इंडियंस, हाँ जी, 150,000 इंडियंस ऑलरेडी रजिस्टर कर चुके हैं अब तक। तो आप भी अगर इंडिया जाना चाहते हो तो आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और एक बात का ध्यान रहे, ये रजिस्ट्रेशन उन लोगों के लिए नहीं है जो कि नॉर्मल हॉलीडेज पर जाना चाहते हैं या नॉर्मल एनुअल लीव्स पर जाना चाहते हैं। ये उनके लिए है जिनकी जॉब लॉस हो चुकी है, जो विजिट वीज़ा पर आए थे या कोई इमरजेंसी में उनको इंडिया जाना है। और मैं आपको बता रहा था कि मैं एक डिटेल में एक वीडियो बना रहा हूँ इस टॉपिक पर, जिसमें कि मैं इंडिया का मेगा प्लान एक्सप्लेन कर रहा हूँ। वो आपको मेरे दूसरे चैनल पर देखने को मिल जाएगा और दूसरे चैनल का नाम आपको यहाँ पर मिल रहा होगा। आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें क्योंकि उस चैनल पर भी मैं बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो शेयर करने वाला हूँ। Thank you very much.